मैं अमित अनिल चंद्र शाह, जो Lok Sabha का सदस्य निर्वाचित हुआ हूँ, ईश्वर की शपथ लेता हूँ कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा तथा जिस पद को मैं ग्रहण करने वाला हूं उसके कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूंगा।
गांधीनगर सीट से गृह मंत्री Amit Shah पहुंचे हैं संसद और ये सीट बहुत पुरानी सीट रही है और अब ऐसे में गृह मंत्री Amit Shah जो है वो संसद में शपथ लेते हुए नजर आए। लेकिन जिस तरीके से प्रधानमंत्री narendra modi ने कांग्रेस पर बड़ा हमला बोला और देखिए संसद की बात की जाए और गृह मंत्री Amit Shah की बात करें, वो वक्त याद कीजिए जब धारा 370 को लेकर गृह मंत्री Amit Shah की तरफ से संसद के अंदर बयान दिया गया था, तो आखिर किस तरीके से कई ऐसे लोग थे जो आलोचना करते हुए नजर आए थे, लेकिन कई ऐसे लोग थे जो तारीफ करते हुए नजर आए थे, क्योंकि एक इतिहास बन गया था संसद के अंदर धारा 370 हटाने का जो जिक्र गृह मंत्री Amit Shah की तरफ से किया गया था और जिस तरीके से उस बिल को पेश किया गया वो वाकई काबिले तारीफ था। दो तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, एक तरफ जो तमाम सांसद शपथ लेते हुए नजर आ रहे हैं।
श्री नितिन जयराम गडकरी।
मैं नितिन जयराम गडकरी, जो Lok Sabha का सदस्य निर्वाचित हुआ हूँ, ईश्वर की शपथ लेता हूँ कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूँगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूँगा तथा जिस पद को मैं ग्रहण करने वाला हूँ उसके कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूँगा।
नागपुर सीट से चुनकर नितिन गडकरी पहुंचे हैं संसद और ये पहली बार नहीं है। नागपुर सीट से हर बार जो है किस तरीके से वहां की जनता अपना प्यार, अपना विश्वास नितिन गडकरी पर जताती है और यही वजह है कि इस बार भी सड़क मंत्रालय जो है वो नितिन गडकरी को ही दिया गया। पिछले पंद्रह साल में जिस तरीके का काम नितिन गडकरी ने सड़कों को लेकर किया है, देश के कोने-कोने में सड़कों का जाल जिस तरीके से बिछाया है, चाहे वो पुल की बात की जाए, हाईवेज की बात की जाए या सड़कों की बात की जाए, आ, सड़क को किस तरीके से गांव से जोड़ा जाए, क्योंकि ऐसे ऐसे गांव जहां तक आज सड़क नहीं पहुंच पाई थी 2014 से पहले, वहां पर भी सड़क पहुंचाने का काम नितिन गडकरी की तरफ से किया गया और इसीलिए नागपुर से एक बार फिर से सांसद के तौर पर चुने गए हैं नितिन गडकरी और अब ये कार्यक्रम आगे बढ़ता हुआ।
श्री शिवराज सिंह चौहान।
शिवराज सिंह चौहान।
मैं शिवराज सिंह चौहान, जो Lok Sabha का सदस्य निर्वाचित हुआ हूँ, ईश्वर की शपथ लेता हूँ कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंड अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा तथा जिस पद को मैं ग्रहण करने वाला हूं उसके कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूंगा।
तो मध्य प्रदेश की विदिशा सीट से शिवराज सिंह चौहान पहुंचे हैं संसद। राजनीति में इन्हें हर कोई मामा कहकर पुकारता है, लेकिन जिस तरीके से इनके चेहरे पर हमेशा मुस्कुराहट रहती है वो देखिए ये जरूर बताती है कि चाहे राजनीति में कितनी भी मुश्किल हो, लेकिन शिवराज सिंह चौहान किस तरीके से आगे बढ़ रहे हैं। और अब तो वो दिल्ली पहुंच चुके हैं, लेकिन इन सब के बीच में शिवराज सिंह चौहान ने संसद सांसद के तौर पर जो है वो शपथ ले ली है। एक तरफ आपको लाइव तस्वीरें दिखा रखी है जहां पर जो नेता शपथ लेते हुए नजर आ रहे हैं और दूसरी तरफ आपको दिखा रहे हैं सबसे पहले देश के प्रधानमंत्री narendra modi ने सांसद के तौर पर शपथ ली। वाराणसी सीट से तीसरी बार चुनाव जीतकर पहुंचे हैं संसद pm modi.
श्री मनोहर लाल।
मनोहर लाल खट्टर अब जा रहे हैं।
मैं मनोहर लाल, जो Lok Sabha का सदस्य निर्वाचित हुआ हूँ, ईश्वर की शपथ लेता हूँ कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूँगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूँगा तथा जिस पद को मैं ग्रहण करने वाला हूँ उसके कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूँगा।
तो हरियाणा की करनाल सीट से पहुंचे हैं संसद। हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं मनोहर लाल खट्टर, उनकी तरफ से शपथ ली गई है। ऐसे ही तमाम सांसद जो है वो संसद में अब शपथ लेते हुए नजर आएंगे। एक छोटा सा ब्रेक, फौरन लौट रहे, कहीं मत जाइएगा।